सब्सक्राइब कीजिए Gulshad Ansari चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलें और आप कोई भी वीडियोज़ मिस ना कर पाएँ।
Hello and welcome to Gulshad academy. मेरा नाम Gulshad Ansari है। आज की इस वीडियो में मैं आपको ओपेसिटी मैप के बारे में बताऊंगा। ओपेसिटी मैप को कैसे यूज़ करेंगे और आप अपने हिसाब से उसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। लास्ट वीडियोज़ में मैं काफ़ी मटेरियल्स बनाना आपको बता भी चुका हूँ। इस वीडियो में मैं आपको ओपेसिटी मैप के बारे में सिखाऊंगा और कुछ और इसके बाद भी सिखाऊंगा, कुछ और मटेरियल्स बनाना, और फिर इस वाले प्रोजेक्ट को कंप्लीट करेंगे। इसके ऊपर मटेरियल और इसके ऊपर सारा सामान लगा के इसको कंप्लीट करेंगे। तो आज की इस वीडियो में हम सीखते हैं ओपेसिटी मैप। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने ओपन कर रखा है और ये इसका render का प्रीव्यू है ऑलरेडी। तो यहाँ पर मैं कोई एक ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ नॉर्मल सा ही, ठीक है। जैसे सपोज़ करो मैंने यहाँ पर लिया, ये ले लिया मैंने यहाँ पर, और इसको रोटेट करके सपोज़ करो ये कोई ऑब्जेक्ट है यहाँ पर मेरे पास, ये। अभी अगर मैं यहाँ पर render करके देखता हूँ तो कुछ नहीं, मैंने इसके ऊपर कोई मटेरियल अप्लाई नहीं किया, कुछ नहीं है, ठीक है। सिंपल है, नॉर्मल जैसे होना चाहिए वैसे ही है। तो यहाँ पर मैं चलता हूँ वापस से यहीं पर, और मैं यहाँ पर एक न्यू मटेरियल लगाऊंगा जेनरिक। तो इसको कुछ भी नाम दे देंगे, जो भी नाम देना है। तो यहीं पर राइट क्लिक करके इस पर रीनेम कर लो, कुछ भी नाम देना है वो नाम दे सकते हैं आप, अपने हिसाब से देंगे। तो इसको सिलेक्ट करके यहाँ पर अगर आप देखोगे, वैसे तो आपको पता ही है, यहाँ पर आप कलर में कुछ भी ले लो जो भी आपको लेना है। यहाँ से आप कोई मैप ले लो जो जो मैंने सिखाए हैं, ठीक है। रिफ्लेक्शन में ले लो कुछ भी, रिफ्लेक्शन मैप ले लो, ग्लोसीनेस में ले लो, ग्लोसीनेस मैप ले लो, कुछ भी, रिफ्रैक्शन भी ले सकते हो। तो यहाँ पर एक ओपेसिटी है हमारे पास में जो मैंने अभी तक आपको नहीं बताया है। तो ओपेसिटी में क्या होता है, अभी ये बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर इस तरह का आपको मिलता है। तो ओपेसिटी में अगर मैंने सपोज़ करो यहाँ पर मैंने लिया ये चेकर, ठीक है, फॉर एग्जांपल के लिए मैं चेकर ही बताता हूँ हर बार। तो चेकर में आपको पता ही है ब्लैक एंड वाइट। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जहाँ पर ब्लैक है इसने उस जगह को खाली कर दिया। यहाँ पर अगर आप देखेंगे उस जगह को खाली कर दिया। तो मैं ये वाला मटेरियल इसमें अप्लाई कर देता हूँ। मैंने यहाँ पर कर दिया अप्लाई टू सिलेक्शन, और अब render करके देखो इसको, तो देखिए साइज़ बहुत छोटा है तो इसलिए इस तरह का दिख रहा है। तो कोई बात नहीं, मैं इसका जो टेक्सचर है यहाँ पर ओपेसिटी में ये वाला, इसका मैं टेक्सचर प्लेसमेंट यहाँ पर देख लेता हूँ। टेक्सचर प्लेसमेंट में इसमें यहाँ पर मैंने लिंक करके इसको कर दिया पॉइंट वन। अब मैं यहाँ पर इसको देख लूँगा, तो आप देख सकते हैं ये यहाँ से ओपेसिटी का मतलब उस जगह को बिल्कुल ख़राब ख़त्म कर देगा, बिल्कुल उस जगह को कैंसिल कर देगा अगर वहाँ से ब्लैक है। ब्लैक और वाइट के बीच की अगर वैल्यू है कोई भी, अगर कम है, मान लो ग्रे कलर का है तो हल्का सा ओपेसिटी दिखेगी उसमें को, उसके थ्रू दिखेगा, लेकिन उसको बिल्कुल प्योर कट नहीं करेगा ऐसे जैसे इसने यहाँ पर कर दिया है। तो फॉर एग्जांपल मैं आपको एक इमेज और लगा के यहाँ पर दिखाता हूँ। इसमें से इसको तो मैंने कर दिया यहाँ से क्लियर, वही इमेज लाता हूँ जो मैं लास्ट वीडियो में मैंने आपको दिखाई थी ब्लेंड में यूज़ करके। मैंने यहाँ पर क्लिक किया और बिटमैप ले ली मैंने और ये वाली इमेज ले ली मैंने, ठीक है। इसमें अगर मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ आपको तो प्योर ब्लैक भी नहीं है और प्योर वाइट भी नहीं है, थोड़ा सा लेवल है ब्लैक एंड वाइट के बीच का। तो इसको सिलेक्ट करके मैंने ओपन कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसमें अगर देखता हूँ render करके तो इसने इसमें ओपेसिटी दिखेगी, लेकिन अभी तो अगर आप देखेंगे कुछ भी नहीं दिख रहा। क्यों? क्योंकि कोई हमारे पास इसमें इसका स्केल बहुत छोटा है। तो टेक्सचर प्लेसमेंट में जाकर यहाँ पर मैंने इसको लिंक करके टेक्सचर को थोड़ा सा यहाँ से बड़ा कर दिया और अब मैं यहाँ पर देख लेता हूँ इसको। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसने इसको यहाँ से किस तरह से शो किया है। तो आप देखकर आइडिया लगा सकते हैं कि आपको ये कहाँ पर यूज़ करना है। जैसे सपोज़ करो कहीं पर लीफ है, कोई पत्ता है, पत्ता के चारों तरफ से काटना है उसको, तो जो जहाँ पर जो लीफ होता है वहाँ पर तो आप कलर यूज़ कर लेंगे उसको चारों तरफ से काटने के लिए आप इसमें ये वाली चीज़ यूज़ कर लेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल के लिए मैं आपको और इसमें दिखाता हूँ, कुछ और चीज़ अप्लाई करके दिखाता हूँ, प्योर ब्लैक एंड वाइट। देखिए मेरे पास एक दूसरी इमेज है इसी तरह की, ये देखिए इसमें ये प्योर वाइट यहाँ पर है और प्योर ब्लैक यहाँ पर है, ठीक है। मैं ये वाली इमेज यहाँ पर लेकर आता हूँ। तो यहाँ पर मैं इमेज अगर चेंज करना चाहता हूँ इसी जगह पर, चाहे तो आप बैक जाके उसको क्लियर करके बिट मैप लेके दोबारा से लेकर आए, नहीं तो आप यहीं से ही इसके ऊपर क्लिक कर दें और वो फोल्डर ओपन कर लें जहाँ पर हमारे पास वो इमेज रखी हुई है। तो यहाँ से मैंने इसको ओपन कर लिया और मैंने इसको सिलेक्ट किया इस वाली इमेज को और इसको मैंने ओपन कर लिया। तो ये यहाँ पर देखने को मिले, बल्कि ये जो इमेज है यहाँ पर तो इतनी हाई क्वालिटी की नहीं है, थोड़ी सी कम क्वालिटी की है। और इसको मैं और स्केल को बड़ा करता हूँ जिससे और क्लियर देख, पॉइंट ज़ीरो फाइव किया मैंने, ठीक है। देखिए पिक्चर जो है ना हाई क्वालिटी की नहीं है, हाई क्वालिटी की पिक्चर भी होनी चाहिए, ये भी ज़रूरी है, नहीं तो आप लगा सकते हैं। जैसे सपोज़ करो कर्टेन वगैरह है तो कर्टेन में इस तरह का लुक डालना है कहीं पे, पर कर्टेन के थ्रू दिख रहा है, उसमें बहुत सारे मटेरियल यूज़ किए जाते हैं ब्लेंड वगैरह मिक्स करके, वो भी मैं आपको सिखा दूंगा स्टेप बाय स्टेप। अगर आप अपनी सपोर्ट मेरे साथ रखेंगे, सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, और वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और वॉच करेंगे पूरा ऑनलाइन, तो ज़रूर मैं इस चीज़ को आगे लेके जाऊंगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ से इसमें इस तरह से जो ओपेसिटी है वो इसी तरह से यहाँ पर शो होगी।
अब ओपेसिटी मैप को यूज़ करके आप बहुत कुछ क्रिएट कर सकते हैं जो भी आपके माइंड में आता है। देखिए मटेरियल का कोई मतलब एंड नहीं है, आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप इन टूल्स को यूज़ करके क्या-क्या मटेरियल क्रिएट कर सकते हैं और क्या-क्या चीज़ आप बना सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। इसमें कोई एंड नहीं है, क्योंकि कोई किसी के दिमाग में कुछ मटेरियल है, किसी के दिमाग में कुछ मटेरियल है, कोई कुछ चीज़ बना रहा है। तो इन्हीं टूल्स को यूज़ करके आप कुछ भी मटेरियल्स बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। तो कहीं कहीं पर हमें यूज़ करना पड़ सकता है फ़ोटोशॉप भी टेक्सचरिंग को एडिट करने के लिए, कहीं कहीं पर टेक्सचरिंग बनाने के लिए हमें यूज़ करना पड़ सकता है इलस्ट्रेटर भी। तो ये सारी चीज़ें भी मतलब आपको आनी चाहिए, फ़ोटोशॉप, इलस्ट्रेटर, बहुत सारी चीज़ें आनी चाहिए। अगर आप एक आर्टिस्ट हैं, एक आप विजुअलाइज़र हैं, थ्री डी आर्टिस्ट हैं, तो आपको इन चीज़ों की नॉलेज भी होना ज़रूरी है। बाकी मेरी फ़ोटोशॉप की ट्यूटोरियल्स भी हैं फॉर पोस्ट प्रोडक्शन, अगर वो भी नहीं देखे हैं तो वो भी देख लीजिए। मेरे चैनल पे बहुत सारी वीडियोज़ हैं, सिर्फ sketchup की ही नहीं है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर ओपन करके एक बार देख लें, अगर पसंद आए तो फिर ज़रूर सब्सक्राइब भी करें। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप ओपेसिटी मैप को यूज़ कर सकते हैं और उसको यूज़ करके आप अपने हिसाब से क्या-क्या मटेरियल्स को बना सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कुछ भी पूछना है तो कमेंट कर सकते हैं, और वीडियो कैसी लगी वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स के साथ में। नेक्स्ट वीडियो में आपको आगे बताऊंगा इसमें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। साफ़ सफाई का ध्यान रखें, गरीबों की मदद करें। Thank you.